हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके लिए टेस्टी सी मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आपका भी कभी मीठा खाने का मन करे और कम मेहनत करना चाहते हो और कम खर्चे में कुछ नया बनाना चाहते हो तो ये मिठाई आप ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो जितनी ये दिखने में टेम्पटिंग लग रही है ना, खाने में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। जो आप मार्केट से महंगी मिठाई लेकर आते हो ना, वही आप सस्ते में बना के तैयार कर लोगे सिर्फ एक गिलास दूध में। तो एक और ख़ास बात बताती हूँ इस मिठाई की, आप ये मिठाई है ना व्रत में बना के भी खा सकती हो। तो अभी भाई सावन भी लग गया और सावन में काफ़ी सारे व्रत तीज त्यौहार आने वाले हैं, यानी त्यौहार की तो अभी क्या है बौछार होने वाली है। खूब सारे त्यौहार आएंगे तो आप त्यौहार पे भी ये मिठाई बना सकती हो, व्रत में बना के भी खा सकती हो। तो मेरा क्या था, आज व्रत भी था, कुछ मीठा खाने का मन था और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना चाहती थी। तो मैंने सोचा चलिए कुछ नया सा बनाते हैं और जो झटपट बनकर तैयार हो जाए। तो मैंने क्या किया, झट से पैन को उठाया और उसे रख दिया है गैस पे। और अब इस पैन में हम यहाँ पे डालेंगे एक गिलास जितना दूध। तो जैसे मैंने फ्रिज खोला ना तो फ्रिज में ना सिर्फ दो गिलास जितना ही दूध था। तो मैंने सोचा चलिए एक गिलास रख देती हूँ, एक गिलास दूध से आज काम चलाते हैं। तो मैंने पैन में डाल दिया और अब हम क्या करेंगे, एक चम्मच जितना हम मिल्क पाउडर डाल देंगे इसमें। तो ज़्यादा मिल्क पाउडर नहीं डालेंगे क्योंकि आज हम कम खर्च में मिठाई बनाने वाले हैं। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप दूध की मलाई डाल सकती हो या फिर क्या कर सकती हो, दो गिलास जितना दूध ले लीजिए। तो मिल्क पाउडर डालने से क्या होता है, अभी गर्मियां हैं तो गर्मियों में ज़्यादा मेहनत करने का आपको पता है किचन में बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है। तो मिल्क पाउडर डालने से ये थोड़ा कम जल्दी हो जाएगा। अब हम यहाँ पे आधी कटोरी जितनी चीनी डालेंगे, अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। और जो मिल्क पाउडर की गुठलियाँ है ना वो धीरे धीरे जैसे ही दूध में उबाल आने लगेगा ना, बस इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे तो ये सारी गुठलियाँ हैं जो टूट जाएगी, तो इसमें घुल जाएगी सारी। ये देख सकती हो एक भी गुठली नहीं रही है और दूध में उबाल आ गया है। तो बस अब इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ एक उबाल आ जाए। अब मैंने यहाँ पे दो कटोरी जितना लिया है नारियल का बुरादा। तो नारियल का बुरादा ना मार्केट से आपको आसानी से मिल जाएगा, आपको दो सौ ढाई सौ रुपये में लगभग पैकेट मिल जाता है एक किलो का, और आप ढेर सारी मिठाई बना सकती हो। और या फिर क्या कर सकते हो, अगर घर में खोपरे रखे हुए हैं तो उसका ऊपर का पार्ट हटा के छील के उसे और फिर छोटे छोटे पीस करके मिक्सी जार में डाल के बस उसे अच्छे से पीस लीजिए तो आपको नारियल का बुरादा मिल जाएगा। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, बस लगातार चलाते जाएंगे। तो चलिए दूध पक रहा है ना, तब तक हम एक काम और कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम एक लेंगे खलबत्ता और खलबत्ते में डालेंगे चार से पाँच बादाम और इन बादाम को ना इस तरीके से कूट लेंगे। आप चाहे तो पाउडर डाल सकते हो बादाम का बना के, मगर इस तरीके से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे ना तो इसका टेस्ट और अच्छा आएगा, क्योंकि बीच बीच में जब ये बादाम के पीस आते हैं ना तो बहुत ही मस्त लगता है। तो ये देख सकती हो धीरे धीरे हमारा ये मिश्रण भी गाढ़ा होने लग गया है। तो अब जो बादाम हमने कूट के रखे हैं ना वो सारे इसमें ऐड कर देंगे।
तो बादाम डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है दोस्तों, आप स्किप भी कर सकती हो, आप काजू बादाम जो भी ऐड करना चाहते हो वो ऐड कर सकती हो। तो मैंने यहाँ पे एक ही चम्मच मिल्क पाउडर डाला है, आपको अगर ज़्यादा टेस्टी बनाना है तो आप यहाँ पे मिल्क पाउडर भी एक कटोरी जितना ही डाल सकते हो। बस इस तरीके से पकाते जाएंगे, एकदम सॉफ्ट वाली मिठाई बनकर तैयार होगी। तो बस मुंह में रखते ही घुल जाने वाली मिठाई बनकर तैयार होगी, इतने ज़्यादा ये सॉफ्ट बनते हैं। तो दोस्तों आपने अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि हम क्या बना रहे हैं। तो हम बना रहे हैं नारियल के लड्डू। आप ये नारियल के लड्डू है जो ताज़ा नारियल से भी बना सकते हो। तो ये देख सकते हो थोड़ी देर मैंने और पकाया और इस तरीके से एकदम पक चुका है। तो बिल्कुल भी इसमें है जो पानी नहीं रहा है, ये देख सकते हो। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर हम इसे और चलाएंगे, क्योंकि पैन अभी बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो इस तरीके से चलाते रहेंगे तो ये ठंडा भी जल्दी हो जाएगा और साथ में पैन में नीचे लगेगा नहीं, तो इसका टेस्ट ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको याद दिला देती हूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपीज़ थोड़ी बहुत भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर दबाएं ताकि आप रोज़ाना एक नई रेसिपी देख सकें। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा मिश्रण है एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है। तो जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा और भी ड्राई हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने लिया है सूखे नारियल का बुरादा। तो सूखे नारियल बुरादे से हम ऊपर से कोटिंग करेंगे ताकि दिखने में हमारे लड्डू एकदम टेम्पटिंग लगे। थोड़ा सा हाथों के घी लगाएंगे क्योंकि ये मिश्रण हाथों के चिपकेगा, क्योंकि ये थोड़ा सा चिपचिपा सा लगेगा। तो हाथों के घी लगाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और एकदम शाइन भी आ जाएगी। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेकर इस तरीके से गोल गोल लड्डू बना लेंगे तो बहुत ही आसानी से ये बन जाएगा। ये देख सकते हो, तो आप छोटे बड़े अपने हिसाब से बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के बना रही हूँ जिस तरीके से मार्केट में मिलते हैं। तो इस तरीके से बना के नारियल के बुरादे में अच्छे से कोट कर लेंगे। ये देख सकते हो हमारे नारियल का लड्डू बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पे मैंने ये ली है छोटी छोटी कटोरियाँ जिसमें मोतीचूर के लड्डू आते हैं। तो इसमें हम इस तरीके से रख देंगे तो कोई बता ही नहीं सकता कि ये हमारी घर की बनी हुई मिठाई है या मार्केट की। तो आप रक्षाबंधन पर भी ये मिठाई है जो बना सकते हो। ये देख सकते हो कितने टेम्पटिंग लग रही है। बस इसी तरीके से सारे लड्डू बना लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको और भी मीठी नमकीन जो भी रेसिपी देखनी है आप मेरे चैनल पे देख सकते हो। तो मैं आपके लिए हमेशा चटपटी मीठी तीखी जो भी रेसिपी मेरे पास होती है ना मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ और हर रोज़ आपको एक नई रेसिपी देखने के लिए मिलेगी मेरे चैनल पे। तो इस तरीके से बस बनाते जाएंगे, नारियल के बुरादे में कोट करते जाएंगे और बस इसे रखते जाएंगे। तो एक एक कटोरी बस इस तरीके से है जो सारी कटोरियों में हम रख लेंगे। तो कटोरियों में से क्या होता है, थोड़ी सी दिखने में इसकी लुकिंग अच्छी आती है। अगर आपके पास नहीं है तो आप ऐसे भी रख सकते हो, कटोरियों की कोई ज़रूरत नहीं है। तो बस सारी बना के और मैं फटाफट से आपको दिखाती हूँ कि कितनी सारी हमारी मिठाई बन गई है। तो देखा आपने, दो छोटी कटोरी नारियल बुरादे से ना आप ढेर सारी मिठाई बना सकते हो। तो लगभग एक के जी जितनी ये लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं।
तो चलिए अब इसकी थोड़ी सी गार्निश कर लेंगे यहाँ पे बारीक कटे हुए पिस्ते से। तो पिस्ते को मैंने खलबत्ते में डाल के थोड़ा सा कूट लिया, इस तरीके से चूरा बना लिया ताकि ये दिखने में थोड़ा सा मस्त दिखे। आप चाहे तो इसे ऐसे ही रख सकते हो, चांदी का वर्क लगा सकते हो, या फिर आप जैसे इसकी गार्निश करना चाहते हो वैसे कर सकते हो। और ये लीजिए हमारे टेस्टी से नारियल के लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। तो इस तरीके से बना के एंजॉय करें। तो आप इस तरीके से बना के ना फ्रिज में रख के 10 से 15 दिन तक आराम से खा सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। मगर घर में जब मिठाई बनाते हैं ना तो 10 से 15 दिन क्या 10 से 15 घंटे ही नहीं पकड़ते हैं और मिठाई है जो ख़त्म हो जाती है। तो देख सकते हो इसकी लुकिंग कितनी अच्छी आई है। तो आपको मैं तोड़ के दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। बच्चे बड़े सभी इस मिठाई को खा सकते हैं, इतनी ज़्यादा ये सॉफ्ट है ये देखिए। और व्रत में आप इसे आराम से खा सकते हो क्योंकि इसमें हमने कोई ऐसी चीज़ नहीं ऐड की है जो आप व्रत में ना खा सकें। तो फिर से आप इस तरीके से लड्डू बना सकते हो, इसका बहुत ही आसानी से बन जाएगा। तो देखा आपने, कम खर्च में आप इस तरीके से टेस्टी वाली मिठाई घर पे ही बना के तैयार कर लोगे। और किसी को बताया नहीं ना कि आपने ये मिठाई घर पे बनाई है तो किसी को यकीन ही नहीं होगा कि ये मिठाई घर की है। तो आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।